नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और Techno Harish यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि samsung के F23 मॉडल में आप फ़ोन का जो डाटा है वो अपने मेमोरी कार्ड में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चाहे कोई वो वीडियो हो, फ़ोटो हो, आ, कोई Documents हो या कुछ भी डेटा हो, वो आप अपने मेमोरी कार्ड में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो है अपने फ़ोन के अंदर मेमोरी कार्ड इंसर्ट करना होगा। इंसर्ट करने के बाद आपको अपने फ़ोन के फाइल मैनेजर में जाना होगा, ये माई फाइल के अंदर जाना होगा। माई फाइल्स के अंदर जाने के बाद आप जब अपने फ़ोन के अंदर मेमोरी कार्ड इंसर्ट करोगे तो यहाँ पर वो शो कर देगा, जैसे कि यहाँ मेरा मेंशन कर रहा है एसडी कार्ड। तो जब ये इंसर्ट करेंगे तो यहाँ आपका ये विजिबल हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, जो भी डेटा जो है आपको अपने फ़ोन के अंदर ट्रांसफ़र करना है, तो जो भी डेटा आपको ट्रांसफ़र करना है अपने मेमोरी कार्ड के अंदर, तो फ़ोन की मेमोरी से, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये इंटरनल स्टोरेज, ठीक है। तो इसमें आपको जाना होगा। अब इसके अंदर आप जब जाएंगे तो यहाँ पर आप अपना फ़ोन का डाटा देखेंगे जो भी आपके फ़ोन के अंदर है, फ़ोटोज़ फ़ोटोज़ वगैरह हैं या कोई वीडियो है या कोई Documents हैं। तो जो भी आप डाटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए आ, मेरे पास एक ये इमेजेस है। सबसे पहले आपको इमेजेस दिखाता हूँ। ये ये एक इमेजेस है। अब ये जो है मैं अपने मेमोरी कार्ड के अंदर ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ या मूव करना चाहता हूँ। तो इसे मूव करने के लिए इस आ, इसके ऊपर आपको होल्ड करना होगा कुछ सेकंड। होल्ड करने के बाद ये ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। सिलेक्ट होने के बाद नीचे आप ऑप्शन देख रहे हैं, काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे हैं, move, copy, share, delete, modes. तो हमें अगर ये मूव करना है तो फ़ोन की मेमोरी से हमारे मेमोरी कार्ड के अंदर ट्रांसफ़र हो जाएगा और फ़ोन से हट जाएगा। अगर आप इसे कॉपी करते हैं तो कॉपी कॉपी करने के बाद एक इसकी कॉपी आपकी फ़ोन की जो इंटरनल स्टोरेज है वहाँ रहेगी, दूसरी आपकी मेमोरी कार्ड में मूव हो जाएगी। तो आप दोनों ही कर सकते हैं। मूव करना है, जैसे कट पेस्ट करते हैं हम सिस्टम के अंदर वैसे ही है, कट करेंगे तो यहाँ से गायब होकर मेमोरी कार्ड में पेस्ट हो जाएगी। अगर आप कॉपी पेस्ट करते हैं तो यहाँ से कॉपी रह के आपके फ़ोन के अंदर भी रहेगी, मेमोरी कार्ड में भी रहेगी। तो अभी मैं इससे क्या करता हूँ, मूव करता हूँ। मूव करने के बाद आपको जो है ये जो आप ऊपर ऑप्शन देख रहे हैं यहाँ आपको क्लिक करना है। देखिए मैंने इस पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद मैं जो इसका जो फाइल मैनेजर है इसके होम पेज पर आ चुका हूँ। ये एक तरह का जो इसका मैन जो है उस पर आ चुका हूँ मैं। उसके बाद देखिए जहाँ पर भी आपको मूव करना है वो इमेज इस समय मूव होने के लिए तैयार है। देखिए नीचे ऑप्शन आ रहा है मूव हेयर, तो मैं एसडी कार्ड अपना सेलेक्ट करता हूँ और आप कहीं पर भी इसे मूव कर सकते हैं किसी भी फोल्डर के अंदर। तो मैं इसे फ़िलहाल मूव हेयर कर देता हूँ। मूव हेयर करने के बाद आप सबसे नीचे देखेंगे ये मेरी इमेज जो है इसके अंदर आ चुकी है। देखिए ठीक है, ये तो मेरा मेमोरी कार्ड हो गया। अब इंटरनल स्टोरेज में चलते हैं तो यहाँ पर वो जो फाइल है देखिए इसके अंदर से फाइल गायब हो चुकी है, यानी कि मेरे मेमोरी, मेमोरी कार्ड के अंदर ट्रांसफ़र हो चुकी है। इसी तरह आप कोई भी पिक्चर्स है या कोई वीडियो फाइल है या कोई भी डॉक्यूमेंट है या एम पी थ्री, जैसे एम पी थ्री है, आ, मैं इसे जो है देखिए फ़ोन की इंटरनल स्टोरेज में गया, आ, एक एम पी थ्री फोल्डर है इसमें गया। अब ये एक एम पी थ्री है, एम पी थ्री Song है, तो इसे मैं ट्रांसफ़र करता हूँ। देखिए मूव लिखा है, मूव करते हैं। मूव करने के बाद दोबारा इसी पर हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद एस डी कार्ड में चूज़ करेंगे और चूज़ करने के बाद यहाँ पर जो लिखा है मूव हेयर, इस पर क्लिक कर देंगे। देखिए ये जो है यहाँ पर आ चुका है। इसी तरह अगर हमें कॉपी करना है तो हम इंटरनल स्टोरेज में चलते हैं, एम पी थ्री में चलते हैं और ये, ये एक एम पी थ्री Song है, इसके अब, अब हम जो है कॉपी करते हैं। तो इसको जो है हम अब कॉपी करेंगे। ये आप देखिए एम पी थ्री Song है, मैंने कॉपी पे क्लिक किया, यहाँ पर टैप किया, एस डी कार्ड में गया और कॉपी हेयर कर दिया। कॉपी हेयर करने के बाद आप देखेंगे, देखिए वो जो है एम पी थ्री Song जो है इसके अंदर आ चुका है। देखिए ये आ चुका है। ठीक है, इस तरह आप अपने फ़ोन का जो डेटा है फ़ोन की मेमोरी से अपने मेमोरी कार्ड में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और ऐसे ही मेमोरी कार्ड का जो डाटा है वो भी फ़ोन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे एस डी कार्ड में गया मैं अपने, ये इमेज जिसे मुझे दोबारा अपने फ़ोन के अंदर ही मूव करनी है तो मूव पे क्लिक करूँगा, दोबारा इस पर क्लिक टैप करूँगा, इंटरनल स्टोरेज में जाऊँगा, मूव हेयर कर दूँगा, तो ये दोबारा मेरी फ़ोन की स्टोरेज के अंदर आ चुका है। तो इस तरह आप अपने फ़ोन का जो डेटा है आप मेमोरी कार्ड में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। कोई वीडियो फाइल हो, Documents हो, इमेजेस हो या कुछ भी हो सकता है, वो डेटा आप अपने मेमोरी कार्ड में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और मेमोरी कार्ड से फ़ोन की जो इंटरनल स्टोरेज है उसमें ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ से मैं इसे बैक करता हूँ और इस तरह आप अपना जो फ़ोन का डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।